सभी मित्रों का आज हमारी इस हेल्पफुल वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। सभी मित्रों को मैं आज बताने वाला हूं कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं इस DD3 और मिक्सर से रिलेटेड और कोई भी इफेक्ट प्रोसेसर हो उससे रिलेटेड उसका जो सच होता है, उसकी जो क्वालिटी होती है वो कैसे आती है, कहाँ पे कैसे लगाने से अच्छी क्वालिटी मिलती है हमको, तो वो सारी चीज़ें मैं इसमें डिस्कस करने वाला हूँ, उसको मैं लाइव बताने वाला हूँ। इसलिए वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो के एंड तक बने रहिए, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा, इसलिए आपको पूरा बने रहना है। मैंने कई चीज़ें जो है, मैं भी यूट्यूब पे कई चैनल देखता हूँ, तो उस पर मैंने कई चीज़ों को देखा जो बिल्कुल गलत है। तो मैं आपको आज ये बताने वाला हूँ कि क्या क्या चीज़ आपको सही तरीके से करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। कि उससे हो सकता है कि आपका DD3 ख़राब हो जाए, आपका मिक्सर भी ख़राब हो जाए और आपको क्वालिटी भी अच्छी ना मिले। तो मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से इसका यूज कहाँ पे हमें इसको करना चाहिए, कहाँ पे हमको इसको नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये जो सिस्टम आप देख रहे हैं इसमें मैंने एक DD3 का यूज किया है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला क्या हूँ, मैं उसको आप ध्यान से देखिए और मेरी बातों को ध्यान से सुनिए। तो सबसे पहले मैं बताने वाला हूँ कि जो DD3 है, जो DD3 है वो जो हम मिक्सर पे कनेक्ट करते हैं, तो उसका सही तरीका क्या होता है, कैसे हम हमारी आवाज़ अच्छी आएगी, किस हिसाब से हमारी लॉन्ग थ्रो होगी, आवाज़ सुकड़ेगी नहीं, आवाज़ फटेगी नहीं, बिसिल भी नहीं आएगी, तो वो सारी चीज़ें मैं इसमें डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं वीडियो पे चलता हूँ, तो आप देख लीजिए कि मैं क्या करने वाला हूँ। सबसे पहले जो हमारी DD3 है वो मैंने इसको कनेक्ट करके रखा हुआ है, देख लीजिए। तो DD3 के राइट हैंड पे हमारा इनपुट होता है और ये हमारा यहाँ पे आउट होता है, तो ये हमारा डायरेक्ट आउट होता है। तो इससे नहीं, हम केवल इनपुट वाले में ऊपर वाले में देख लीजिए लगाया है मैंने इसको, तो इसको लगा दिया है और एक हमने आउटपुट वाले में लगा दिया। DD3 पूरा कंप्लीट करके हमने सेटअप उसको कर लिया है। तो ये इस लीड को आप देखिए ध्यान से, पहले मैं क्या करने वाला हूँ और मैं इसके बारे में इम्पोर्टेंट चीज़ क्या बताने वाला हूँ, किससे आपकी आवाज़ ख़राब आती है, आपको क्वालिटी नहीं मिलती है। तो देख लीजिए ये यहाँ पे जो हमारा मिक्सर है उसमें ऑक्स सेंड ऑक्स रिटर्न, देख लीजिए यहाँ पे लिखा है ऑक्स सेंड और ऑक्स रिटर्न। तो यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर देते हैं, इन दोनों को लगा दिए। तो अब हमने कहाँ पे क्या लगाया है आप बिल्कुल वीडियो पे ध्यान से देखिए। मैंने जहाँ पे इनपुट किया है उस वाले लीड को मैंने यहाँ पे देखिए कहाँ पे इसको कनेक्ट किया हुआ है, ऑक्स सेंड पे। और ऑक्स रिटर्न पे क्या लगाया हुआ है हमने, इसका आउटपुट सेक्शन जो यहाँ से आउट जाती है DD3 से, वो हमने ऑक्स रिटर्न में लगा रखा है। यहाँ पे देख लीजिए, ये हो गया। इसके बारे में महत्वपूर्ण चीज़ जो है मैं बताने वाला हूँ, उसका आप लोगों को ध्यान रखना है कि मैं क्या चीज़ वो महत्वपूर्ण बताने वाला हूँ, ये वीडियो क्यों महत्वपूर्ण होने वाला है, तो उस पर आपको वीडियो पे पूरे बना रह बने रहना है और उसको ध्यान से देखना है। तो देखिए अब ये चीज़ हमारा हो जाता है। इसके बाद मैंने इसमें एक माइक कनेक्ट किया हुआ है, देख लीजिए माइक। तो मैंने माइक कनेक्ट किया हुआ है, माइक को हम थोड़ा सेट कर देते हैं थोड़ा चेक करने के लिए।
और इसको हमने सेट कर दिया, इसको खोल दे दिया है। तो इस तरह से हम DD3 को यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं। ये DD3 को कनेक्ट करने से क्या होता है, देखिए हमारी जो आवाज़ की क्वालिटी है वो किस तरह से रहेगी। ये सेटअप मैंने लगा के रखा है, तो अभी मैं इसको DD3 use कर रहा हूँ और एम्पलीफायर पर टेस्टिंग के लिए। तो देखिए मैं अब बोलने वाला हूँ, इससे कैसी आवाज़ आ रही है, मैं इसके बारे में क्या महत्वपूर्ण चीज़ बताने वाला हूँ वो आप वीडियो पे बने रहिए, तब आपको पूरा मालूम चल पाएगा। हेलो, अब देखिए मैं इसको चेक करता हूँ। ये DD3 मैंने इसको लगा दिया और DD3 ऐसा लगाने के बाद जो हमारा, जैसे मान लीजिए हमने ऑक्स यहाँ पे लगाया है ऑक्स सेंड में, तो ऑक्स सेंड में लगाया तो यहाँ पे हम इसको वॉल्यूम को खोलेंगे, इसको खोलेंगे तभी इसमें इको आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो ये तो सभी लोग जानते ही हैं। तो देखिए इसको,
Hello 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 check hello check hello hello check hello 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 check. तो देखिए इसमें कितनी अच्छी जो वॉइस है, आवाज़ है, वो आ रही है।
तो इसके बाद हम अब आपको बताते हैं कि वही ये हमने क्यों बताया आपको, ये आप जानते हैं सभी कि इस तरह से DD3 सेट की जाती है। तो और जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ दूसरा तरीका देखिए अब, जिसमें ऑक्स सेंड और ऑक्स रिटर्न नहीं होता है तब भी आप उसमें DD3 लगा सकते हैं। तब वो तरीका हमारा क्या होता है वो तरीका भी मैं आपको बताता हूँ इसमें। तो देख लीजिए आपके मिक्सर में मान लीजिए कि आपका रिटर्न नहीं है, ये रिटर्न नहीं है, तो रिटर्न को हमने हटा दिया यहाँ से। केवल आपके मिक्सर में ऑक्स है तो आपने ऑक्स में दे दिया और रिटर्न हटा दिया। ऑक्स में क्या दिया आपने, जो इनपुट में लगा हुआ है वो हमने ऑक्स में दे दिया, ठीक है। जो DD3 का जो आउट होता है वो हमारा हमारे हाथ में अभी है, तो इसको मैं कहाँ लगाऊंगा, तो इससे हमको फिर हमको रिटर्न की पॉइंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो और आपको पूरे के पूरे मिक्सर में यदि आपको इको देना है तो आप एक साइड कहीं भी यहाँ पे लगा सकते हैं, बीच में भी कहीं लगा सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आपने इसमें इसमें लगा दिया है, इसमें लगा दिया। अब इसको वॉल्यूम को हम सेट कर लेंगे अपने हिसाब से, जो भी आपको जैसी आवाज़ अच्छी लगती हो तो उस हिसाब से हम वॉल्यूम को सेट कर लेंगे। और यहाँ से स्लाइड को भी ऊपर बढ़ा देंगे। और इसके बाद हम देखते हैं माइक में इसको सेट करके कि इस तरह कैसी क्वालिटी आ रही है।
हेलो,
तो देखिए वही सेटिंग है।
hello hello check hello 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 check.
Hello check, hello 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 check.
तो देखिए मैंने इसको भी आपको सुना दिया है, लेकिन आप देखेंगे कि जो हमारा वॉल्यूम है ये हमारा कहाँ पे है, ये भी देख लीजिए हमारा कहाँ पे है, और एम्पलीफायर का वॉल्यूम भी कहाँ पे है, यानी 50% एम्पलीफायर का वॉल्यूम भी है और ये हमारा ज़ीरो डी बी पर है। और इसके बाद ये जो हमारा है ये भी हमारा बहुत ज़्यादा मैंने इसको खोल दिया है। और जो गेन है, गेन भी देख लीजिए 50% गेन है। और आवाज़ देखिए साउंड के सामने से,
Hello hello check, hello check, hello hello hello.
तो इस तरह से जो हमारी आवाज़ है वो यहाँ पे आ रही है और अच्छी आवाज़ आ रही है। लेकिन देखिए अब मैं ज्यों का त्यों वहीं उसी सेटिंग पे इसको यहाँ पे लगा के आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे लगाएंगे तो क्या इससे इफेक्ट पड़ रहा है। तो इसको हमने रिटर्न में लगा दिया है वापस।
Hello hello check, hello check, hello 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 check, hello check, hello hello check, hello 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 check, hello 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 check, hello.
तो इस तरह से हम अपने सिस्टम को यहाँ लगा के भी हम चला सकते हैं, जिसमें आपके स-, जो रिटर्न नहीं है, जो जिन भाइयों के मिक्सर में रिटर्न नहीं है तो वो यहाँ पे इसको लगा के और चला सकते हैं। इससे क्या होगा, यहाँ पे लगा के इसको खोल देंगे और आपको ये वॉल्यूम वगैरह का ध्यान रखना है, ये आपको बॉक्स खोलना पड़ेगा। और कहीं भी आप यहाँ पे, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ लगाया इसको, अब यहाँ पे इको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो हमको यहाँ पे इको को खोलना पड़ेगा। देखते हैं चेक करके।
Hello hello check, hello hello check, hello hello check, hello hello hello.
तो देखिए यहाँ पे जो क्वालिटी है, यहाँ भी अच्छी क्वालिटी हमको यहाँ पे मिल रही है। प्रत्येक यानी जो पूरा हमारा मिक्सर है सभी में इको जा रहा है, लेकिन जिसमें आपको इको नहीं चाहिए, जैसे ढोलक वगैरह होता है, तबला होता है, वहाँ में इको नहीं चाहिए, तो ढोलक तबला यदि आप इसमें लगाते हैं तो उसके इको को बंद कर देंगे। देखिए यहाँ तो माइक को आप देख लेते हैं कि माइक को हमको यहाँ से हटा के और कहीं दूसरी जगह लगाते हैं। तो मान लीजिए हमने इसको यहाँ लगा दिया, अब देखते हैं हम यहाँ पे हमारा इको का क्या सिस्टम आ रहा है।
Hello hello.
देखिए यहाँ पे इको आ रहा है,
हेलो हेलो हेलो।
लेकिन अगर हमको यहाँ पर ढोलक लगाना हो तो इसको हम बंद करेंगे।
हेलो हेलो हेलो, देखिए।
इको बिल्कुल अब गायब हो गया है, तो इको नहीं आ रहा है अब। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि इस तरह से हम DD3 को भी बिना ऑक्स के, बिना ये रिटर्न जिसमें नहीं होता है, ऑक्स तो होता है जिन मिक्सरों में, तो ऑक्स में लगा के और हम यहाँ पे कहीं पे भी देंगे तो पूरे चैनल में इको पहुँच जाता है और उससे आप बहुत ही शानदार क्वालिटी से आप उसको चला सकते हैं। बिल्कुल कोई भी डिफरेंस आवाज़ में नहीं आ रहा है। मैंने भी इसको चेक करके देखा है और मैं भी कभी-कभी चलाता हूँ इसको। तो जैसे जो जिसमें हमारे जो मिक्सर में हमारा रिटर्न नहीं है तो ऐसे चला देता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं आती है, अच्छी आवाज़ आती है, नो प्रॉब्लम, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आती। तो जिन भाइयों ने ये कमेंट किया था कि मुझे ये बताइए कि जिसमें हमारा रिटर्न नहीं होता है तब हम उसको कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो रिटर्न जिसमें नहीं होता है उसमें हम किसी भी माइक में दे करके और उसको सेट करके खोल के और पूरे मिक्सर में इको दे सकते हैं, कहीं से भी पूरे मिक्सर में इको दे सकते हैं। यहाँ से कहीं में भी लगा दीजिए, वहाँ से पूरे में, लेकिन हम बीच में नहीं लगाते हैं। ये हमारा सेपरेट, हम एक ही साइड कहीं भी लगा देते हैं तो इससे हमारा सेपरेट रहता है और अलग से हमको ये दिक्कत नहीं करता वायर। ये एक साइड कहीं भी लगा देंगे और वहाँ से उसको खोल देंगे पूरा। हम माइक वगैरह अपना जो सिस्टम लगाएंगे यहाँ पे, ढोलक वगैरह या वोकल वाले कहीं भी लगाएंगे तो वो यहाँ से हमारे माइक वो वर्क करेंगे। तो इस तरह से उसको चला के और बहुत अच्छी तरीके से हम उसको चला सकते हैं और क्वालिटी भी आपको बेस्ट मिलेगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं आती इसमें। तो आप यहाँ से चलाइए, बहुत अच्छा सिस्टम चलेगा और कोई भी आपको दिक्कत इसमें नहीं आएगी। लेकिन इसमें जो आ, दूसरा मैंने इक्विपमेंट है, जैसे मान लीजिए हमने रोलैंड का जो हमारा जो चैम्बर है तो मैंने उसको यूज किया इसमें, तो उसमें क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही है, लेकिन DD3 में क्वालिटी अच्छी आती है तो DD3 लगा के यूज कर सकते हैं। बाकी जो हमारा रोलैंड, रोलैंड का DC40 है, ये आप देख रहे हैं, मैंने इसको यूज किया तो इसमें क्वालिटी हमारी नहीं आ रही। जिन भाइयों ने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू.